दोस्तों, लोग केले का अक्सर इस्तमाल वजन घटाने या बढ़ाने के रूप में करते हैं लेकिन जो भी लोग केले को अपनी डाइट में शामिल करना चाहते हैं लोगों को बिल्कुल भी जानकारी नहीं होती कि केले को कब, कैसे और कितनी क्वांटी में खाना चाहीए जिसकी वज़े से उन्हें कभी भी मन चाहाँ फाइदा नहीं मिल पाता इसलिए आज की वीडियो में हम जानेंगे कि एक दिन में कम से कम जाजा से तना केला हम लोगों को खाना चाहीए केले का इस्तमाल कौन कर सकते हैं और किने केले का इस्तमाल नहीं करना चाहिए इस वक्त केला खाने से क्या फाइदा होता है यानि केला खाने का सही समय क्या है वजन बढ़ाने के लिए कब और कैसे केला खाना चाहिए वजन घटाने के लिए केले खाने का सही तरीका क्या है और केले को किस की चीज के साथ मिला के खाने से क्या-क्या फाइदे और क्या-क्या नुक्सान हो सकते हैं तो सुरू करते हैं कि एक दिन में कम से कम और जादा से जादा कितना केला खाया जा सकता है उसके लिए हमें ये जानना होगा कि केले में क्या-क्या होता है और ये किन-किन प्रॉब्लम में फाइदा पहुचाता है लेकिन दिन भर में जादा सा जादा कितना केला खाना चाहिए इस बात की जानकारी होना भी जरूरी होता है दरासल केले में पॉटेजियम और फाइबर की मातरा सबसे जादा होती है हमारे सरीर को दिन भर में पाँंच से छे कैले से जाद केले क कबी भी नहीं खाने चाहीए क्यूंकि इस वज़े से सरीर में पॉटेजियम और फाइबर का बढ़ने का खतरा बना रहता है और यह आपको नुकसान भी पहुचा सकता है केले का इस्तमाल बच्चे, बूडे, जवान कोई भी कर सकता है लेकिन जिन लोगो को कपस की पॉलम रहती है उन लोगो को रात में केले का इस्तमाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए यहां तक कि डियाबिटीज वाले भी केले का इस्तमाल कर सकते है लेकिन उन्हें दिन बर में कितना केला खाना चाहिए ये पूरी तरीके से उनके blood pressure पर depend करता है इसलिए diabetes वाले लोगों को केला अपने diet में शामिल करने से पहले अपने doctor के advice लेना बहुत ज़्यादा जरूरी है exercise से पहले और exercise के बाद केले का इसमाल करने से ये हमारे सरीर में energy प्रदान करता है और अगर हम इसका इसमाल खाना खाने के 1 घंटे बात करते हैं तो ये पाचन सक्ती को बढ़ाता है और जिससे हमारी भूग भी बढ़ती है और हमें अपना वजन बढ़ाने में काफी मदद मिलती है और केले का इस्तमाल रात को भी किया जा सकता है लेकिन एक बात का ख्याल रखें रात को लेट नाइट किसी भी फल का इस्तमाल नहीं करना चाहिए अगर आप सोने से 3-4 गंटे पहले ही खाना खा लेते हैं लेकिन आपको ये कभी भी नहीं भूलना चाहिए कि केले में फाइबर के साथ साथ बहुती अधिक मातरा में सुगर भी होता है इसलिए वजन को घटाने के समय केले का इस्तमाल करना बिल्कुल भी अच्छा उप्शन नहीं है लेकिन अगर आपको केला खाना पसंद है तो लगभग दिन में कम से कम एक या दो केले का ही इस्तमाल किया जा सकता है वजन बढ़ाने के लिए केला बहुत ज़्यादा फाइदे मन साबित होता है जो लोग एक्सरसाइज करते हैं उनके एक्सरसाइज वाकिंग या कोई भी फिजिकल एक्टिविटी करने से पहले और बाद में केले का इस्तमाल करना बहुत ज़्यादा फाइदे मन साबित हो सकता है लेकिन अगर आप वजन बढ़ाने के लिए केले का इस्तमाल कर रहे हैं तो अच्छे से पके हुए केले को ही खाएं क्यूंकि कच्चे केले में स्टार्च बहुत ही अधिक मातरा में होता है और पकने के बाद वही स्टार्च सुगर में बदल जाता है जो की वजन को बढ़ाने में अपना एक बेस्ट रोल देता है इसलिए सुबह पांच से छे खजूर खाने के बाद दो से तीन केले का सेवन करना चाहिए और अगर आप उसके बाद दूद पीना चाहते हैं तो कम से कम केला खाने के एक घंटे बाद ही दूद को लें केला हमेंसा मेडियम साइच का और जिस पर हलके से काले धब्बे हो उसी को इस्तवाल करना चाहिए चोटे और मोटे केले का इस्तवाल बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए और ध्यान रखें केला खाने के बाद कभी व्याब पानी को ना पिए क्योंकि ऐसा करने से सर्दी और कफ की पॉबलम हो सकती है और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों अपने फैमिली के साथ शेर करें और कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक अपना ख्यार रखें ओके बाई बाई टाटा